दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप chat gpt की मदद से अपनी वेबसाइट के लिए आर्टिकल कैसे लिख सकते हैं, वो भी प्लेगरिज्म फ्री। जी हाँ, पूरी तरह से प्लेगरिज्म फ्री और यूनिक कंटेंट आप कैसे लिख सकते हैं chat gpt की मदद से। नमस्कार, मैं हूं विशाल और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel guru gyan the knowledge में। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा कि आज मैं आपको क्या बताने वाला हूं। जी हाँ, आज मैं आपको chat gpt की मदद से एक सर्चेबल आर्टिकल लिखना बताऊंगा कि आप chat gpt से कैसे एक आर्टिकल लिखवा सकते हैं आपके कॉम्पिटिटर से बेस्ट। जी हाँ, अगर आपका कोई कॉम्पिटिटर है दोस्तों, उससे आप चाहते हैं कि बेस्ट मैं आर्टिकल लिखूं तो वो आपको chat gpt लिख के देगा। दोस्तों, कुछ एक चेंजेस करनी पड़ती हैं, वो करेंगे और आपका आर्टिकल 100% यूनिक हो जाएगा। जी हाँ, वैसे आप chat gpt से जो आर्टिकल लिखवाएंगे वो भी 100% यूनिक ही रहेगा। तो दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं और मैं आपको सारा कुछ बताऊंगा, उसको प्लेगरिज्म में चेक करके भी बताऊंगा कि वो आर्टिकल 100% यूनिक है भी या नहीं और कितना परसेंट एआई डिटेक्टर उसे मैच करता है। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बढ़ते हैं सीधा लैपटॉप की स्क्रीन पर। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप chat gpt की मदद से अपनी वेबसाइट के लिए आर्टिकल कैसे लिख सकते हैं, वो भी प्लेगरिज्म फ्री, यानी 100% यूनिक आर्टिकल आप कैसे लिख सकते हैं। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले अपना chat gpt ओपन कर लेना है। मैंने यहाँ इसका शॉर्टकट बना के रखा है दोस्तों। दोस्तों देखिए, अगर आपके पास chat gpt का अकाउंट नहीं है तो आप मेरे चैनल पर जाकर वो देख सकते हैं वीडियो की आप chat G T P, sorry, G P T पे अपना अकाउंट कैसे बनाएं। दोस्तों देखिए, जब आप उसमें एक छोटी सी एक्सटेंशन भी ऐड करेंगे, उस एक्सटेंशन का नाम है दोस्तों ए आई पी आर एम। ठीक है दोस्तों, पहले आपको अब अपने क्रोम पे जीमेल आईडी से दोस्तों एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है chat gpt पे। उसके बाद दोस्तों आप इस एक्सटेंशन को यूज़ करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का chat gpt नज़र आएगा। अब दोस्तों हमें करना क्या है, ये देखिए हमारी जब इसकी सेटिंग हो जाएगी उसके बाद हमें एक आर्टिकल लेना है। तो दोस्तों आर्टिकल कैसे लेंगे, गूगल पर आप सर्च करेंगे। मान के चलिए आप किसी भी टॉपिक पर सर्च कर रहे हैं, किसी भी टॉपिक पर, चलिए हम लिख देते हैं इंश्योरेंस। ठीक है दोस्तों, हम ये देखते हैं इंश्योरेंस, चलिए इंश्योरेंस को ही सर्च कर लेते हैं। देखिए इंश्योरेंस से रिलेटेड यहाँ बहुत सारे आपको मिल जाएंगे दोस्तों। ठीक है, अब आप चाहते हैं कि आप यूएस का लिखना चाहते हैं तो इंश्योरेंस कंपनीज ये देखिए insurance for interior designer USA. ठीक है दोस्तों, यहाँ आप क्लिक कर देंगे। मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ दोस्तों कि आप जिस टॉपिक पर लिखना चाहते हैं उस टॉपिक को आप गूगल में सर्च कीजिएगा, आपके सामने दोस्तों बहुत सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी। ये देखिए, ये आपके सामने बहुत सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी। तो दोस्तों आपको क्या करना है, जो भी टॉप पे रैंक कर रही है, ये देखिए, यानी ये टॉप पे है, ये भी टॉप पे है, आप इनमें से किसी को भी सर्च कर सकते हैं, जैसे इंटीरियर डिजाइनिंग इंश्योरेंस, डेकोरेटर्स इंश्योरेंस, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे, ये वेबसाइट ओपन होके आपके सामने इस तरह की वेबसाइट आ जाएगी दोस्तों। अब आपको क्या करना है दोस्तों, देखिए यहाँ ऊपर आप यूआरएल पढ़ लीजिएगा, बिजनेस इंश्योरेंस इंटीरियर डिजाइनिंग। अब आपको इस यूआरएल को कॉपी करना है। इस यूआरएल को कॉपी करने के बाद दोस्तों आप chat gpt पे आ जाइएगा और देखिएगा होम पेज पे दोस्तों सबसे नीचे आपको ये, सबसे नीचे सॉरी आपको एक आर्टिकल दिखेगा जिस पे लिखा है आउट रैंक आर्टिकल। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ आप क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए योर कंपटीटर यूआरएल, तो उस यूआरएल को आप यहाँ पेस्ट कर दीजिएगा। पेस्ट करने के बाद दोस्तों आप एंटर करेंगे तो आपके सामने ये आपको उससे बेस्ट, ठीक है दोस्तों, जो आपने आर्टिकल, जिस आर्टिकल का लिंक आपने दिया होगा उससे बेस्ट ये आपको आर्टिकल लिख के दे देगा। चलिए दोस्तों, जब तक ये आर्टिकल लिखता है हम प्लेगरिज्म चेकर में चले जाते हैं। अब हम इसका प्लेगरिज्म भी चेक करेंगे दोस्तों, ठीक है, कि कितना प्लेगरिज्म है इसका, ये किसी के साथ मैच तो नहीं कर रहा है, वो हम सारा यहाँ चेक कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो देखते हैं इसने हमें लिख के दिया है या नहीं। चलिए ये लिख रहा है दोस्तों। ये बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म है जिस पे आपको 100% यूनिक आर्टिकल लिख कर मिल जाता है। ये वो चीज़ें लिखेगा दोस्तों जो ज़रूरत वाली होंगी, फालतू की चीज़ें ये नहीं लिख के देगा। और जिस आर्टिकल को, यानी इस, इस आर्टिकल को आपने यहाँ पेस्ट किया है, इससे भी बेस्ट, ठीक है दोस्तों, इससे भी बेस्ट आर्टिकल ये आपको यहाँ लिख के दे देगा। और ये कितने वर्ड का है ये भी आपको पता लग जाएगा दोस्तों कि कितने वर्ड इसने यहाँ लिखे हैं। देखिए अभी इसने यहाँ लिखना स्टॉप कर दिया है। अभी अब हम चाहें तो इसे कंटिन्यू जनरेटिंग पर भी क्लिक करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि ये और लिख के दे आपको, तो ये देखिए और लिख के भी दे देगा। अब यहाँ देखिए जैसे आ चुका है योर कंपनी नेम, तो यहाँ आप अपनी कंपनी का नेम डाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और ये अभी तक लिख ही रहा है। ये देखिए यहाँ आप कंपनी का नेम दिए, इसे ध्यान से पढ़िएगा ज़रूर दोस्तों एक बार। इसे पोस्ट करने से पहले, अपनी वेबसाइट पर पोस्ट करने से पहले आप इस आर्टिकल को एक बार ज़रूर पढ़ भी लीजिएगा। ये देखिए दोस्तों, ये हमें बहुत सारी चीज़ें दे देता है, बहुत बहुत कुछ दे देता है दोस्तों निकाल के। आप इसको यूज़ कर सकते हैं और यूज़ कीजिएगा ज़रूर। अब दोस्तों देखिए यहाँ तक हमें लेना है सिर्फ कंक्लूजन और यहाँ हाईलाइट्स तक, न्यू हाईलाइट्स तक। इसे दोस्तों आप कॉपी कर लीजिएगा।
इसके जो टाइटल है, टाइटल तो कॉपी करके दोस्तों आप प्लेगरिज्म चेकर में आ जाइएगा, यहाँ पेस्ट कर दीजिएगा। ये देखिए इसके वर्ड भी आपको यहाँ दिख जाएंगे कि कितना वर्ड का इसने आपको आर्टिकल लिख के दिया है। 799 वर्ड का ये आर्टिकल है। अब दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहाँ I am not a robot पे क्लिक करके देखते हैं, इसका प्लेगरिज्म हम चेक कर लेते हैं दोस्तों कि कितना प्लेगरिज्म है इसका, किसके साथ मैच कर रहा है या नहीं। ये दोस्तों ज़रूर आप चेक ज़रूर कीजिएगा। बाकी दोस्तों कभी मैं तो कभी चेक ही नहीं करता हूँ, क्योंकि दोस्तों ये हमें 100% यूनिक आर्टिकल लिख के देता है। तो दोस्तों जब तक ये कैप्चा फिल होता है तब तक आप दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि आपको इससे रिलेटेड ऐसी ऐसी जानकारियां मैं देता रहूँगा जो आपके फ़ायदे के लिए होंगी। दोस्तों कई लोग कहते हैं कि chat gpt के जो आर्टिकल होते हैं वो रैंक नहीं करते हैं गूगल पर, क्योंकि वो एआई के होते हैं। पर दोस्तों आप अगर लिखना चाहते हैं तो आप क्या कीजिएगा, आप चले जाइएगा गूगल सर्च में, यहाँ लिखिएगा गूगल ट्रेंड्स। ठीक है दोस्तों, आप गूगल ट्रेंड्स में चले जाइएगा। यहाँ जाने के बाद दोस्तों आपको आर्ट ये मिलेगा गूगल ट्रेंड्स में जाके आप यहाँ ये जो थ्री आपको लाइंस दिख रही हैं, यानी मेन मेनू पे जाइएगा। अब यहाँ ट्रेंडिंग नाउ पे जाइएगा। ट्रेंडिंग नाउ पे जाने के बाद दोस्तों ये देखिए, ये इस टाइम ये सर्च हो रहे हैं, यानी आठ घंटे में 200 केस दो लाख सर्चेज आ चुके हैं। ये चार घंटे में दो लाख सर्चेज आ चुके हैं इस पर। ये ट्वेल्व क्लास का रिजल्ट है दोस्तों, पाँच घंटे में पचास हज़ार सर्चेज आ चुके हैं। ये इस तरह से है दोस्तों। अगर आप यूएस का करना चाहते हैं तो ये जहाँ इंडिया लिखा है, इंडिया की जगह दोस्तों आप यहाँ यूएस कर सकते हैं। ये देखिए यूनाइटेड स्टेट कीजिएगा तो ये यूनाइटेड स्टेट के हैं। देखिए 46 मिनट में पहले ये एक आर्टिकल है जिसके 20 के सर्चेज आ चुके हैं। ठीक है दोस्तों, आप इस पर भी लिख सकते हैं, जो मैंने आपको तरीका बताया है उस तरीके से आपको यहाँ निकाल कर आप इसे लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर अभी दोस्तों ये शायद इंटरनेट की थोड़ी प्रॉब्लम है, हम यहाँ भी क्लिक करके देख लेते हैं। ये चलिए हो चुका है। अब चेक प्लेगरिज्म पे जाएंगे। अब दोस्तों ये कुछ ही देर में, कुछ ही सेकंडों में आपके सामने प्लेगरिज्म चेक करके ये दे देगा। तो चलिए दोस्तों, जब तक ये प्लेगरिज्म चेक होता है तब तक हम देख लेते हैं कि गूगल ट्रेंड्स में आप कैसे काम करेंगे। ये देखिए यहाँ आप ये फ्लोरिडा स्कूल मूव्स अमांडा, ये आप पढ़ लीजिएगा दोस्तों, इससे रिलेटेड आप यहाँ लिख सकते हैं। जैसे ये लास्ट 23 मई का है दोस्तों, इस पे देखिए 200 के सर्चेज आ चुके हैं, इस पे 200 के सर्चेज हैं, 200 के सर्चेज हैं। तो आप इन टॉपिक्स पर लिख सकते हैं। कैसे लिखेंगे अब या आप मान के चलिए आप इस टॉपिक पर लिखना चाहते हैं, यहाँ क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तों ये शायद ये बास्केटबॉल गेम का है, ये देखिए ई एस पी एन का ये पूरा खुल चुका है। अब दोस्तों कुछ नहीं करना है, ये जो यू आर एल है बस आपको इस यू आर एल को कॉपी करके अपने chat gpt पे एंटर करना है आउट रैंक आर्टिकल पे। दोस्तों इसे आप कॉपी करके कहीं रख सकते हैं। इसे डायरेक्ट यहाँ से उठा के दोस्तों आप अपनी पोस्ट पे कभी भी मत डालिएगा। जी हाँ, आपको दिक्कत करेगा। आपको क्या करना है दोस्तों, इसे कॉपी करके आप अपने यहाँ टेक्स्ट डॉक्यूमेंट रख लीजिएगा। ये देखिए न्यू पे जाइएगा, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में जाइएगा। टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में जाने के बाद दोस्तों आप यहाँ इसे पेस्ट कर दीजिएगा और यहाँ फाइल सेव कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये आपका सेव हो जाएगा। चलिए देखते हैं अभी प्लेगरिज्म इसने कितना चेक किया है। ये दोस्तों अभी चल ही रहा है। देखिए इसे 18% हो चुका है, शायद ये आपको नहीं दिख रहा होगा, पर दोस्तों ये मैं आपको पूरा चेक करके दिखाऊंगा कि ये कितना प्लेगरिज्म दिखा रहा है। तो चलिए दोस्तों, तब तक हम इसे, ये आपका समय बहुत वेस्ट होगा, तब तक हम इसे स्टॉप कर देते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये आपके सामने आ चुका है पूरा 100% यूनिक। जी हाँ दोस्तों, ये नहीं, ये जो आर्टिकल आपने यहाँ लिख के दिया है chat gpt ने, ये 100% यूनिक आर्टिकल है। ये किसी भी कंपनी के साथ यानी किसी और वेबसाइट के साथ ये आर्टिकल मैच नहीं कर रहा है। आप इसे यहाँ से चेक भी कर सकते हैं। बाकी दोस्तों 1-2% अगर रहता भी है तो आप उसे खुद से भी चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आप तैयार हैं इस आर्टिकल को, ये जो आर्टिकल हमने यहाँ लिख के दिया, हमने नहीं सॉरी दोस्तों, chat gpt ने जो हमें आर्टिकल लिख के दिया है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इस आर्टिकल को आप यहाँ सेलेक्ट करके कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद दोस्तों आप इसे अपने किसी भी जो जिस, चाहे आप ब्लॉग पोस्ट पर हो, चाहे दोस्तों आप वेब वर्डप्रेस पर आपकी वेबसाइट हो, उस पर आप इसे पेस्ट कर सकते हैं और इस पर थोड़ी सेटिंग कर सकते हैं और ये आपका 100% यूनिक आर्टिकल हो जाएगा। और आप इंडेक्सिंग करना ना भूलिएगा, जब भी आप आर्टिकल लिखें दोस्तों तो आप इंडेक्सिंग ज़रूर कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों देखा आपने कितना आसान है एक 100% यूनिक आर्टिकल लेना chat gpt की मदद से। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए आपके सामने दिख रहा है 100% यूनिक आर्टिकल। तो दोस्तों आप भी इस मदद chat gpt की मदद से 100% यूनिक आर्टिकल लिखवा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी, चलिए मिलते हैं आगे। देखा आपने कितना आसान है chat gpt से एक आउट रैंकिंग आर्टिकल लिखवाना। जी हाँ दोस्तों, इस आर्टिकल को आप लिखिए, गूगल ट्रेंड में जाके सर्च कीजिए कि कौन सा ट्रेंड चल रहा है, उससे रिलेटेड आप इसका आर्टिकल लिख सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन तरीका है ये। कुछ एक चेंजेस कर दीजिए और वो आर्टिकल पूरा का पूरा आपका यूनिक आर्टिकल बन जाएगा। तो दोस्तों ये थी जानकारी। अगर आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप हमें इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। उसका लिंक दोस्तों मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है।
वहां से आप हमें इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि आपको पता है कि यही प्यार तो हमें मिलता है। And I like your like.